So hey guys, welcome to smart medico. तो आज हम लोग आगे प्रोसीड करने वाले हैं अपने लेक्चर में। प्रीवियस लेक्चर में हम लोग इंट्रोडक्शन की बात किया था, जो है ऑयल एंड फैट चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं। तो हम लोग फैटी एसिड के बारे में देखे, बहुत ही बेसिक लेक्चर हम प्रीवियसली हम लोग कवर किया था। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो ज़रूर से देख लें। तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना फैटी एसिड का बायोसिंथेसिस। तो पहले हम बात करते हैं फैटी एसिड का बायोसिंथेसिस में फैटी एसिड आया कहाँ से, उसका सिंथेसिस कहाँ से हुआ, उसका उत्पादन कहाँ से हुआ। तो आप क्लियरली देख सकते हैं fatty acid synthesize from acetyl coenzyme obtained by carbohydrate metabolism. आपने कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म पढ़ा होगा, सेकेंड सेमेस्टर में, बायोकेमिस्ट्री का पार्ट है जो कि ग्लाइकोलाइसिस साइकिल है। तो acetyl coenzyme A last product हम लोग को बनता था वहाँ पे। अगर हम ग्लाइकोलाइसिस पढ़ें तो वहाँ पे कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म, अगर कार्बोहाइड्रेट जो भी हम लेते हैं तो उसके बाद जो उसका सिंथेसिस होते होते क्या बनता है, एसिटाइल कोएंजाइम ए बनता है, ठीक है। फिर एसिटाइल कोएंजाइम ए से क्या बनेगा, हमारा फैटी एसिड का सिंथेसिस होगा। फैटी एसिड synthesis occur in, हमारा फैटी एसिड का सिंथेसिस कहाँ से होता है, तो हमारा फैटी एसिड सिंथेसाइज होता है हमारा साइटोप्लाज्म में। अब क्वेश्चन आता है कि फैटी एसिड का सिंथेसिस जो है वो साइटोप्लाज्म में ही क्यों होता है, क्योंकि जो फैटी एसिड सिंथेसाइज करने वाले जो हमारे एंजाइम पाए जाते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं, हमारे साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं। इसीलिए फैटी एसिड का सिंथेसिस कहाँ होगा, हमारा साइटोप्लाज्म के अंदर होगा, ठीक है। तो एसिटाइल कोएंजाइम ए जो used for fatty acid biosynthesis it derive from carbohydrate by the glycolytic pathway. जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो एसिटाइल कोएंजाइम ए जिसका फैटी एसिड बायोसिंथेसिस के लिए जिसका यूज़ किया जाता है एसिटाइल कोएंजाइम ए, वो कहाँ से आया है, कार्बोहाइड्रेट से आया है, मीन्स ग्लाइकोलाइसिस पाथवे से आया है। अगर कार्बोहाइड्रेट का फर्दर डिग्रेडेशन होगा ग्लाइकोलाइसिस पाथवे से, क्या होता है, ग्लूकोज से glucose six phosphate, fructose one six bis phosphate, ऐसे करके एक पाथवे आता है। तो उस पाथवे से क्या हुआ, हमारा ग्लाइकोलाइसिस एसिटाइल कोएंजाइम में वहाँ से आया है। Glycolytic pathway also provide the glycerol. Glycolytic pathway क्या हमारा ग्लिसरॉल से प्रोवाइड करता है, जो तीन फैटी एसिड अपने साथ कंबाइन करता है। और ये बॉन्ड कौन सा होता है, तो हमारा ईस्टर बॉन्ड, जो ईस्टर बॉन्ड के से क्या जुड़ा हुआ रहता है। और तीन अगर ईस्टर बॉन्ड बना रहा है मीन्स इसीलिए इसका फॉर्मेशन, इसका नाम क्या पड़ गया, इसका ट्राइग्लिसराइड पड़ गया। और इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, लाइपोजेनेसिस कहते हैं, ठीक है। तीन फैटी एसिड जो है ग्लिसरॉल से अटैच होगा ईस्टर बॉन्ड के थ्रू, और इस प्रोसेस को हम लोग लिपोजेनेसिस कहते हैं। Lipogenesis means formation of lipid, genesis आ गया, जेनेसिस मीन्स क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। तो किसका फॉर्मेशन हो रहा है, तो लिपिड का फॉर्मेशन हो रहा है। तो ये फैटी एसिड जो है हमारा लिपिड का ही एक टाइप है, इसीलिए लिपोजेनेसिस कहेंगे। अब फैटी एसिड हमारा reaction कौन कौन सा देता है, तो पहला reaction हम बात करें जो हमारा फैटी एसिड दे रहा है वो है सॉल्युबिलिटी, ठीक है। तो जो फैटी एसिड होता है वो less soluble in water, water में वो बहुत कम सॉल्युबल होते हैं। As the long chain of fatty acid increase solubility further decreases, ठीक है।
अब लेस सॉल्यूबल क्यों होते हैं? क्योंकि मैंने आपको बताया था प्रीवियस लेक्चर में कि जो फैटी एसिड जो होता है ना, उसके पास नॉन पोलर जो है चैन बहुत बड़ा होता है। ये देखिए यहाँ पे नॉन पोलर चैन है और यहाँ पे लास्ट में जो है सी डब्ल्यू एच बॉन्ड लगा हुआ रहता है, जो क्या कर रहा है, पोलैरिटी प्रोवाइड करता है। तो एक बस पोलर है यहाँ पे, बाकी इतना बड़ा चैन जो हमारा नॉन पोलर है, मीन्स वाटर में ये डिजॉल्व नहीं करेगा, इसीलिए इसका जो है सॉल्युबिलिटी क्या होता है, घट जाता है, मीन्स सॉल्युबिलिटी इसका बहुत ही कम हो जाता है। इसके फिर सेकंड जो है हमारा एसिडिटी, और देखिए उसके पास C double O H functional group तो है हमारे लास्ट में, क्या है, C double O H functional group है, तो ये जो है एसिडिक तो है, लेकिन इसका एसिडिटी क्या है, बहुत ही कम है। They are very less acidic in nature. इनका एसिडिटी क्या है, बहुत ही कम है। क्यों कम है? क्योंकि पास पोलैरिटी क्या है, बहुत पास एक सी डब्ल्यू एच बन लगा, लगा हुआ है यहाँ पे, लेकिन इधर अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे C H two C H two करके बहुत बड़ा चैन मिलता है, तो जिसके कारण एसिडिटी तो बनाता है, ये सिंगल एसिडिटी बनाने में कामयाब हो जाता है, लेकिन बहुत ही कम एसिडिक एसिडिक बनाता है, ज़्यादा एसिडिटी नहीं प्रोवाइड कराता है। फिर है ऑटो ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन आप सभी जानते हैं, मीन्स एडिशन ऑफ अगर ऑक्सीजन आ गया तो उसको ऑटो ऑक्सीडेशन कहेंगे। तो जो पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है, अब देखिए ऑक्सीडेशन आ रहा है, मीन्स ऑक्सीजन क्या हो रहा है यहाँ पे ऐड हो रहा है, कहीं भी ऑक्सीजन का ऐड हो रहा है तो एडिशन reaction हो रहा है, ठीक है। तो एडिशन reaction अगर हो रहा है तो कौन देगा हमारा, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड देगा। मीन्स ज़्यादा जिसके पास बहुत सारा अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है, जिसको पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड कहेंगे, वो जनरली ये ऑटो ऑक्सीडेशन हमारा देगा। ये reaction है मॉलिक्यूल जिसमें ऑक्सीजन और हाइड्रोकार्बन चैन में क्या करता है, जुड़ जाता है, हमारा ऑटो ऑक्सीडेशन भी कर सकता है, फैटी एसिड जो है ऑक्सीडाइज भी हो सकता है, ठीक है। अब रेंसिडिटी आता है। रेंसिडिटी क्या होता है, जब डिकम्पोजिशन और degradation of fatty acid due to oxidative और हाइड्रोलाइटिक reaction. अगर आप ऑयली या फैटी सब्सटेंस, अगर जैसे कि आपके घर अगर पनीर का सब्जी बना है, अगर आप उसको छोड़ देते हो जनरली गर्मी के दिनों में, तो क्या होता है ना, उसमें ऑक्सीडेशन हो जाता है या हाइड्रोलिसिस हो जाता है। मीन्स वहाँ पे क्या है, एटमॉस्फेयर में बहुत सारे बैक्टीरिया प्रेजेंट है हमारे, आ, हम बहुत सारे जो है बैक्टीरिया हैं ऑक्सीडे ऑक्सीडाइज हो जा रहे हैं, वहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, जो उसमें क्या करता है, वाटर मॉलिक्यूल इसमें आ जाता है हमारे ऑयली या फैटी सब्सटेंस में और उसको क्या कर देता है, डिग्रेडेट कर देता है, उसको डिकम्पोज डिकम्पोज करना स्टार्ट कर देता है, मीन्स उसको ख़राब करना स्टार्ट कर देता है। इसीलिए गर्मी के दिनों में अगर पनीर की सब्ज़ी आप अगर आप खा रहे हैं तो सुबह में आपको जो उसका बैड टेस्ट और बैड स्मेल देना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। अब हाइड्रोजिनेशन ऑफ फैटी एसिड, ध्यान समझिएगा, hydrogenation of fatty acid means hydrogenation हो रहा है। हाइड्रोजिनेशन कहने का मतलब है कि एडिशन ऑफ किसका एडिशन हो रहा है यहाँ पे, हाइड्रोजन का एडिशन हो रहा है। किसमें, फैटी एसिड में हाइड्रोजन का एडिशन। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे जो है ना हमारा ओलिक एसिड है, मीन्स अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है, और इसमें क्या हो रहा है, हाइड्रोजन ऐड हो रहा है, हाइड्रोजन ऐड हो रहा है, तो ये देखिए सेम साइड जा रहा है, मीन्स सिस बन रहा है, यहाँ पे सिस बन रहा है।
क्या बन रहा है हमारा, सिस बन रहा है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है अनसैचुरेटेड फैटी एसिड में भी converted to saturated fatty acid by relatively simple hydrogenation reaction, ठीक है। जो हमारा अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है वो देखिए अभी मैंने आपको बताया था यहाँ पे एडिशन हो रहा है किसका, हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन में भी, ऑक्सीडेशन में भी यही होता है। देखिए हाइड्रोजिनेशन हो रहा है मीन्स एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, तो यहाँ पे क्या हो रहा है एडिशन रिएक्शन, तो किसका एडिशन होगा, हाइड्रोजन का एडिशन होगा। तो एडिशन कहाँ होगा, अगर यहाँ पे डबल बॉन्ड अगर लेते हैं, एक है डबल बॉन्ड, ठीक है, और एक है सिंगल बॉन्ड, मीन्स एक है सैचुरेटेड एक है अनसैचुरेटेड। तो यहाँ पे अगर इसका चारों वैलेंसी सेटिस्फाइड है, ये वीकली बॉन्डेड होता है। डबल बॉन्ड का जो पाई बॉन्ड है ना, ये वीकली बॉन्डेड होता है, आसानी से टूट जाता है। तो यहाँ डबल बॉन्ड में ही क्या होता है हमारा एडिशन रिएक्शन शो करता है, सिंगल बॉन्ड वाला एडिशन रिएक्शन शो नहीं करता है, ठीक है। तो यहाँ डबल बॉन्ड में क्या हो जाएगा हमारा एडिशन होगा किसका, हाइड्रोजन का एडिशन होगा। तो इसीलिए अनसैचुरेटेड फैटी एसिड जो होते हैं, तो हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन कौन देगा, हमेशा अनसैचुरेटेड फैटी एसिड जो रहेगा वही हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन देगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं ओलिक एसिड का एग्जाम्पल लिया गया, यहाँ पे हाइड्रोजन का एडिशन हो रहा है, हाइड्रोजन का एडिशन हो रहा है तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ऐड हो गया, डबल बॉन्ड को ब्रेक करके हाइड्रोजन ऐड हो गया, और अनसैचुरेटेड से हाइड्रोजन ऐड करके क्या बना जाएगा हमारा सैचुरेटेड बन जाएगा। देखिए सिस फॉर्म में ये जितना भी नेचुरली फैटी एसिड पाए जाते हैं, जो भी अगर फैटी एसिड नेचर में एग्जिस्ट करते हैं वो कैसा होते हैं हमारा सिस सिस फॉर्म होते हैं, मीन्स सिस फैटी एसिड ही हमारे नेचर में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। इसको हम लोग क्लियरली आगे जरूर समझेंगे। तो यहाँ पे देखिए आप हाइड्रोजन का एडिशन हो गया, तो यहाँ क्या बना दिया हमारा सैचुरेटेड बना दिया, ठीक है। अगर देखिए यहाँ पे अनसैचुरेशन मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था, जहाँ पे डबल बॉन्ड रहेगा वहाँ पे क्या आता है हमारा स्ट्रक्चर में बेंट आ जाता है। देखिए यहाँ मुड़ गया, थोड़ा सा बेंट आ गया, बेंट आया, यहाँ पे हाइड्रोजन रिएक्शन मीन्स हाइड्रोजिनेशन हुआ, हाइड्रोजन का ऐड किए तो क्या हो गया सैचुरेटेड बन गया। अगर सैचुरेटेड बन गया, सैचुरेटेड बन गया तो इसका स्ट्रक्चर कैसा हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ बेंट नहीं आएगा, सैचुरेटेड में लीनियर हो जाता है, हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन यही है। अब देखिए ट्रांस फैटी एसिड की अगर हम बात करते हैं, trans fatty acid result from partial hydrogenation in the presence of catalyst और साइड रिएक्शन, ठीक है। अगर हम बात करें ट्रांस फैटी एसिड की, तो हम लोग जानते हैं कि सिस जो फैटी एसिड होता है, सिस फैटी एसिड जो होता है हमारे नेचर में एग्जिस्ट करता है, लेकिन ट्रांस कहाँ से आ गया? क्वेश्चन अराइज होता है कि ट्रांस फिर आया कहाँ से, ट्रांस का ज़रूरत ही क्यों पड़ा, ट्रांस बना कैसे? तो कभी-कभी जो हमारे बॉडी में रिएक्शन होते हैं ना, उसमें कैटलिस्ट के कारण या फिर और भी साइड रिएक्शन जो हो रहे होते हैं उसमें ना कभी-कभी ट्रांस फैट बन जाता है, <clears throat> ठीक है। कभी-कभी ट्रांस फैटी एसिड का जनरेशन हो जाता है, या फिर अगर आप एक ही ऑयल को, एक ही तेल को अगर आप बार-बार यूज करोगे तो उसमें क्या होता है ना, बहुत ज़्यादा साइड रिएक्शन, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर देने के कारण, बहुत बार यूज होने के कारण उसमें साइड रिएक्शन होता है, जिसके कारण वो ट्रांस फैट में कन्वर्ट हो जाता है, ट्रांस फैट में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन कन्वर्ट तो हो जाता है, लेकिन हमारा बॉडी के लिए बहुत ही हानिकारक है, ये बहुत ही ज़्यादा डिजीज़ काउजिंग, डिजीज़ काउज कर सकता है, बहुत ही खतरनाक बीमारी हो सकता है। स्टार्टिंग में पता नहीं चलेगा, लेकिन जैसे ही आपका एज बढ़ेगा ना तो ज़्यादा ट्रांस फैट के एक्युमुलेशन मीन्स इकट्ठा होने के कारण आपको बहुत ही सीवियर प्रॉब्लम हो सकती है। और ये जो है ना हमारा बॉडी में देखिए सिस तो बनता है, सिस हम लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल तो है, लेकिन हमारा बॉडी जो है ना पहचान ही नहीं पाता है कि ट्रांस फैट है। ट्रांस फैट हम लोग कंज्यूम कर रहे हैं तो मज़ा भी आता है खाने में, समोसा वगैरह, लेकिन जो ट्रांस फैट जो होता है उसमें ना हमारा बॉडी को भी मज़ा आने लगता है कि नहीं भाई अच्छा लग रहा है, लेकिन जो उसमें ट्रांस फैट होता है उसको बॉडी पहचान नहीं पाता है और नहीं पहचान पाता है, जिसके कारण वो इकट्ठा होने लगता है, एकुमुलेशन होने लगता है और बाद में जाकर बहुत ही सीवियर प्रॉब्लम काउज करता है। तो इसीलिए कहा जाता है कि जंक फूड को अवॉइड करना चाहिए क्योंकि उसमें ट्रांस फैट पाए जाते हैं। ठीक है, बस इतना ही है। <clears throat> और सिस फॉर्म में ऐसा रहेगा, फिर ट्रांस आ जाएगा। देखिए ट्रांस फैट, ट्रांस फैट में क्या हो जाता है, इसका स्टेबल बन जाता है, मीन्स इसका स्ट्रक्चर लीनियर हो जाता है। सिस फॉर्म रहेगा ऐसा, लेकिन ज़्यादा ट्रांस हो जाएगा ना तो लीनियर स्ट्रक्चर बनना स्टार्ट कर देता है। <clears throat> अब इसका यूज़ देखें तो फैटी एसिड जो होता है ना mainly use in the production of soap, surfactant, detergents and lubricants. सही बात है, जो फैटी एसिड रहेगा उसको यूज़ के सरफेक्टेंट के रूप में उसका यूज़ किया जाता है, मीन्स उसका जो है यूज़ इन सोप, साबुन बनाने में, सर्फ सर्फ बनाने में, डिटर्जेंट्स जो है सरफेक्टेंट के रूप में उसका यूज होता है, लुब्रिकेंट्स हो गया, इमल्सिफाइंग एजेंट्स हो गया, ये सब बनाने में हमारा फैटी एसिड बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब बात आता है कि इसका यूज क्यों, कैसे, ऐसा क्या है इसमें फैटी एसिड में। तो मैंने आपको बताया कि फैटी एसिड में क्या है हमारा, एक पोलर, पोलर, पोलर हेड है और इधर देखिए नॉन पोलर टेल है। ठीक है, पोलर भी है यहाँ पे, जो सी डब्ल्यू एच यहाँ पे लगा हुआ है, C W H, C W H क्या है, पोलर है, और यहाँ पे C S two, C S two का क्या है, नॉन पोलर, यहाँ पे टेल है, C S two, C S two का ये सब बॉन्ड लगा हुआ, और यहाँ क्या है, हेड जो है हमारा सी डब्ल्यू एच बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो इसमें पोलैरिटी भी है, नॉन पोलर भी है। अगर एक कपड़ा लेते हैं, ठीक है, जैसे कि ये मेरा कपड़ा हो गया जो बहुत ही गंदा है, इसमें तेल भी है, इसमें बहुत सारा ऑयल कंस्टिट्यूएंट्स भी क्या हमने डाल रखा है, ऑयल कंस्टिट्यूएंट भी है, और इसमें और भी डर्ट भी है। तो, <clears throat> तो अगर इसका हम लोग यूज करेंगे, ठीक है, अगर सरफेक्टेंट का हम लोग यूज करेंगे तो सरफेक्टेंट में क्या है हमारा, ये non polar, non polar part भी है और ये पोलर पार्ट भी है। ठीक है, तो इसको अगर डालेंगे तो जो ऑयल होगा वो क्या होगा, इससे चिपक जाएगा, ये हाइड्रो लिपोफिलिक हो जाता है हमारा सी डब्ल्यू एच बॉन्ड है। ठीक है, लाइक डिजोल्व लाइक आपने पढ़ा होगा, तो ये इसके साथ चिपक जाएगा और जो आर्डर डर्ट जो होगा वो क्या हो जाएगा हमारा, इसके साथ चिपक जाएगा, इसके टेल के साथ सी एच टू के साथ चिपक जाएगा। तो हमारा कपड़ा से जो है तेल भी निकल गया और गंदगी भी निकल गया और हमारा कपड़ा क्या होता है, साफ हो जाता है। तो इसीलिए इसके पास दोनों कैरेक्टर पाए जाते हैं सॉफ्ट सरफेक्टेंट बनाने में, इसीलिए इसका यूज होता है। ठीक है, और इसका लुब्रिकेंट बनाने में भी होता है। लुब्रिकेंट अगर बात करें तो जैसे मशीन वगैरह में ग्रीस का यूज़ किया जाता है जो कि फ्रिक्शन को कम कर देता है आसानी से, तो हमारा मशीन क्या होता है, बहुत तेज़ी से रोल करता है, आसानी से चलता है।
They are used as emulsifier, wetting agents, anti foaming agents and stabilizing agents. सही बात है, इमल्सीफायर भी क्या हमारा एक तरह से सरफेक्टेंट के ही काम, इमल्स, इमल्सन बना देता है। इमल्सन क्या होता है, हमारा इमल्सन जो होता है ना वो नॉन मिसिबल लिक्विड, अगर तेल और पानी को अगर मिलाओगे, ठीक है, एक जगह यहाँ पे अगर हमने पानी डाल दिया, ठीक है ना, तो ऊपर से हम लोग तेल डाला तो तेल का क्या होता है, हमारा ड्रॉपलेट बन जाता है। आप एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हो घर में अपने, लेकिन ज़्यादा तेल यूज़ मत करना, ठीक है। तो यहाँ देखिए ड्रॉपलेट बन जाता है जो कि आसानी से मिक्स तो नहीं हो रहा, ठीक है, लेकिन अगर इसमें हम इमल्सीफायर डाल दिए, ठीक है, इमल्सीफायर डाल दिए ना, तो क्या करेगा, इसका नॉन पोलर जो पार्ट है वो इससे अटैच हो जाएगा, नॉन पोलर पार्ट जो बड़ा वाला ये सी एच टू का चैन है इससे अटैच हो जाता है, और जो पोलर, पोलर पार्ट है जो सी डब्ल्यू एच है ना वो इससे अटैच होगा। ये दोनों से अटैच हो जाएगा तो क्या करेगा, हमारा जो ये दोनों को क्या आपस में घुल घुल कर मिला देगा आपस में, और हमको एक सौ सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको इमल्सीफायर कहेंगे। <clears throat> वेटिंग एजेंट्स, वेटिंग मतलब गीला कर देता है ज-, अ, किसी चीज़ को, जैसे कि ये अगर पार्टिकल है तो इसको, इसके ऊपर अगर हम सॉल्वेंट डालेंगे तो ये पूरी तरह से क्या करेगा, इसको कवर कर लेगा, सॉल्वेंट का सीथ बना लेगा, इसको गीला कर देगा, तो इसको वेटिंग एजेंट के भी लिए यूज़ किया जाता है। फिर आता है हमारा एंटी फोमिंग एजेंट्स। अब देखिए फोम कब बनता है, फोम बनता है जब सरफेस टेंशन ज़्यादा होता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं तो ये हमारा जो है पार्टिकल किसी का सरफेस है, ठीक है, और दूसरा सरफेस हमारा ये है, यहाँ से कोई चीज़ टकरा रहा है ना, ना आपस में ये मिल रहा है ना आपस में ये मिल रहा है, तो क्या करेगा ना, आप नहीं मिल रहा है बट इसके ऊपर तो आ रहा है, इस पर प्रेशर पड़ रहा है, इस पर भी प्रेशर आ रहा है, तो क्या करेगा ना ये फोम बनना स्टार्ट करेगा, क्योंकि इसके पास सरफेस टेंशन बहुत ज़्यादा है। सरफेस टेंशन क्यों है कि इसका जो लेयर है ना इसमें मिक्स हो नहीं रहा, ये दोनों का लेयर आपस में मिसिबल नहीं है, मिक्स नहीं हो रहा है, तो इसीलिए क्या करेगा, मिक्स अगर नहीं होगा तो इसमें, अ, फोम बनाना स्टार्ट कर देता है, झाग बनाना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। तो झाग बनाना अगर स्टार्ट कर दिया तो इसमें हम क्या करेंगे, एंटी फोमिंग एजेंट के रूप में हम लोग फैटी एसिड जो एंटी फोमिंग एजेंट डालेंगे तो क्या करेगा, तो सरफेस टेंशन को कम कर देगा। सरफेस टेंशन को कम कैसे करेगा, ये भी सेम प्रोसीजर यहाँ भी फॉलो होगा। जो नॉन पोलर पार्ट है वो इससे अटैच होगा और जो पोलर पार्ट है वो किससे अटैच हो जाएगा, ऊपर वाले से, और दोनों को आपस में मिला देगा और हम लोग को प्यारा सा एक सॉल्यूशन मिल जाएगा, मीन्स एंटी फोमिंग एजेंट्स, वहाँ से फोम हट जाएगा, ठीक है। इस तरह आप देख सकते हैं और भी इसका यूज है, जैसे ester of fatty acid with simple alcohol, जैसे मिथाइल इथाइल हो गया, isopropyl butyl, emollients in cosmetics. Emollients कहने तो, इमोलिएंट्स बोले तो, अ, ऐसा सब्सटेंस जो हम, हम लोग को जो क्लीन रखे, हमारा जो फेस पे जो यूज करते हैं, जो कि, अ, क्लीन रखे, क्लियर रखे और आसानी से र-, रब करे, जैसे वैसलीन वगैरह को हम लोग इमोलिएंट्स कह सकते हैं, जो कि पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स और लुब्रिकेंट का जो काम करे जनरली, उसको हम लोग इमोलिएंट कह देते हैं, ठीक है।
तो उसमें भी हमारा यूज होता है। अब इसका भी एक तो फेनोमेना है, लुब्रिकेंट्स का काम है, जैसे कि अगर फेस पे अगर कोई भी कॉस्मेटिक्स का यूज करते हैं, ठीक है, गर्मी के टाइम में जनरली हम लोग यूज़ करते हैं, तो हमारा फेस पे अगर हम इसको यूज करेंगे, फेस पे यूज करेंगे तो क्या होगा, हमारा जो फेस के अंदर जो डिहाइड्रेशन का प्रॉपर्टी जनरली गर्मी के दिनों में ज़्यादा होता है कि पानी चला जाता है, हम लोग डिहाइड्रेशन होने लगता है, जल्दी सूखा सूखने लगता है हर चीज़, ठीक है। तो कॉस्मेटिक्स का यूज करने से क्या होगा ना, इसमें क्या होगा, हम लेयर बना लेगा, एक तो स्किन के ऊपर लेयर चढ़ जाएगा, जिसके कारण हमारा वाटर लॉस कम होगा और डिहाइड्रेशन से भी हम लोग क्या होंगे, बच जाएँगे, ठीक है। अब देखें तो ester of fatty acid with more complex alcohol जैसे sorbitol, ethylene glycol, polyethylene glycol, ये सब बनाने में भी इसका यूज होता है, ठीक है। पर्सनल केयर वाटर ट्रीटमेंट में भी फैटी एसिड का यूज करेंगे हम लोग, वाटर को ट्रीट किया जाता है, मीन्स उसको क्लीन करने में भी इसका जो होता है, क्योंकि उसका भी नॉन पोलर पोलर पार्ट जो होता है ना, उस गंदगी को निकालने में वहाँ से यूजफुल होता है, ठीक है। <clears throat> और लुब्रिकेंट के बारे में तो मैंने बता ही दिया। अब जनरली स्टार्ट होता है हमारा फैट एंड ऑयल। हम लोग बेसिक लेक्चर बहुत ही बेसिक तरीके से देखा, अब हम लोग अच्छे से समझेंगे कि फैट एंड ऑयल कैसे काम करते हैं और क्या होता है, ठीक है ना। तो देखिए फैट एंड ऑयल जो है ना, वो ट्राई ईस्टर है ग्लिसरॉल का with long chain fatty acid, इसीलिए हम इसका नाम क्या कर दिए, ट्राइग्लिसराइड्स दे दिए। फैट एंड ऑयल है ट्राई ईस्टर ऑफ ग्लिसरॉल। देखिए यहाँ पे ये जो होता है ना, ये ग्लिसरॉल हो गया हमारा, ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल ओल लगा हुआ मीन्स इसमें क्या होगा, हमारा अल्कोहल होगा, ग्लिसरीन प्लस ओल, ग्लिस। देखिए तीन कार्बन है, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, तीन कार्बन है, तीन कार्बन में O H O H O H लगा हुआ है, इसको ग्लिसरॉल कहेंगे। और यहाँ पे तीन फैटी एसिड लेंगे, फैटी एसिड तो हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा, इसको फैटी एसिड लेंगे, लंबा चैन है फैटी एसिड का। अब देखिए यहाँ पे ट्राइग्लिसराइड्स कैसे है, पहला ग्लिसराइड्स, ठीक है, ट्राइग्लिसराइड में ट्राइस्टर ऑफ ग्लिसरॉल भी, इसको हम ट्राइग्लिसराइड को क्या कहते हैं, ट्राइस्टर ऑफ ग्लिसरॉल भी कह सकते हैं, क्योंकि ये तीन ईस्टर है और ग्लिसरॉल में तीनों ईस्टर अटैच करेंगे। देखिए यहाँ पे ये ओ एच से हम पहले हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, एच हटा देंगे, यहाँ से एच हटा दिए, यहाँ से एच हटा दिए, यहाँ से एच हटा दिए, ठीक है। यहाँ से हम लोग हाइड्रोजन को हटाएं और देखिए <clears throat> एच हटा दिए हम लोग, और फिर यहाँ से क्या कर दिए, ओ एच ग्रुप को हटा दिए, ठीक है, ईस्टर को ओ एच ग्रुप को हटा दिए, तो हम लोग का क्या निकलेगा, यहाँ से पानी निकल जाएगा, क्या निकलेगा, यहाँ से हम लोग का वाटर मॉलिक्यूल क्या होगा, आसानी से वाटर मॉलिक्यूल रिमूव आउट हो जाएगा हम लोग का यहाँ से, ठीक है। तो वाटर मॉलिक्यूल जो है हम लोग का यहाँ से रिमूव आउट हो जाएगा, तो क्या मिलेगा, वाटर मॉलिक्यूल रिमूव आउट हो गया, तो आप यहाँ क्लियरली देख सकते हैं जो हमारा प्रोडक्ट मेरा ट्राइग्लिसराइड मिल गया, सी एच सी एच इधर वाला, फिर ओ को हम लोग छोड़ा था, हाईवेस्ट हाइड्रोजन हटाए थे ओ, और C double bond O R dash R double dash R triple dash, ठीक है। ये आर ट्रिपल डैश जो है ये जनरली मिक्स ट्राइग्लिसराइड है, इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। आप मतलब सिंपल भी आप ले सकते हैं, ये आर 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 समझिए लगा हुआ है, सिंगल है, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो गया, ओ हट किया यहाँ से। <clears throat> ये जो लिंकेज हुआ ना, कैसा लिंकेज हुआ हमारा, ईस्टर लिंकेज इसी को कहते हैं। तो ईस्टर बॉन्ड से अटैच है, इसीलिए इसका नाम हम लोग क्या दे दिए, ईस्टर, ईस्टर लिंकेज नाम दे दिए। Means tri ester of glycerol, तीन ईस्टर बॉन्ड बन रहा है इसलिए tri ester of glycerol. Hope so आपको क्लियर होगा। अब ट्राइग्लिसराइड्स का टाइप है, ठीक है ना। अब जो ट्राइग्लिसराइड है उसका दो टाइप है, पहला है सिंपल ट्राइग्लिसराइड और मिक्स्ड ट्राइग्लिसराइड। अब देखिए सिंपल ट्राइग्लिसराइड्स क्या होता है। सिंपल ट्राइग्लिसराइड्स जो है ना, व्हेन जब तीन O H group of glycerol are esterified with the same fatty acid, ठीक है। और जो हमारे नेचर में होते हैं ना, बहुत ही कम, कम ऐसा ग्लिसराइड्स होते हैं जो कि सिंपल टाइप का होते हैं। ज़्यादातर जो होता है ना मिक्स टाइप का ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं। फिर हमारे नेचर में सिंपल ट्राइग्लिसराइड्स जो है ना बहुत ही कम एग्जिस्ट करते हैं। जैसे कि सिंपल ट्राइग्लिसराइड का एग्जांपल देखो, ट्राइपाल्मिटीन हो गया, glyceryl ester of palmitic acid इसको कह देते हैं जनरली, ठीक है। देखिए simple C H two O है और यहाँ पे आर वन जो है ना आपको सब कुछ सेम दिखेगा, आर वन आर वन मतलब इधर होगा जो आर अल्काइल ग्रुप जो लगा हुआ रहेगा ना वो सेम रहेगा। अगर छः कार्बन का है तो तीनों में हम लोग छः छः कार्बन का रख देंगे, ठीक है। छः कार्बन है तो तीनों में हम लोग फैटी एसिड वन में भी, टू में भी और थ्री में भी, तीनों में क्या करेंगे छः छः कार्बन का रख देंगे हम लोग। तो क्या बन जाएगा हमारा सिंपल ट्राइग्लिसराइड्स बन जाएगा, ठीक है। <clears throat> बहुत ही सिंपल है। और मिक्स ट्राइग्लिसराइड्स का बस उसका ठीक अपोजिट कर दीजिए। अगर हमारा जो ये चैन है इसमें आर वन, आर टू और आर थ्री, देखिए तीनों डिफरेंट है, तीनों अल्काइल ग्रुप हमारा डिफरेंट रहेगा तो उसको मिक्स ट्राइग्लिसराइड कहेंगे। और ये हम लोग का नेचर में बहुत ज़्यादा एग्जिस्ट करता है, ठीक है। थ्री ओ एच ग्रुप से स्टेरिफाइड हुआ है, तीन डिफरेंट फैटी एसिड अटैच हो गया, तीन different fatty acid one, fatty acid two और फैटी एसिड थ्री, तीनों आपस में इक्वल नहीं है, इसीलिए यहाँ पे क्या कर देंगे इसको मिक्स टाइप कहते हैं। आप यहाँ पे एग्जांपल देख लें <clears throat> डायोलेप पाल्मिटीन का, यहाँ पे देखिए डबल बॉन्ड यहाँ पे सी एच टू सेवन का है, फिर यहाँ भी सेवन सी एच थ्री, ये दोनों सेम हो गया और ये अपोजिट, ऐसा भी हो सकता है ये भी सेम हो जाए, ये भी सेम हो जाए, लेकिन एक कोई ज़रूर डिफरेंट रहना चाहिए, उसी को हम लोग मिक्स टाइप कहते हैं, ठीक है। तीनों इक्वल नहीं होना चाहिए, अगर तीनों इक्वल हो जाएगा तो सिंपल ट्राइग्लिसराइड कहेंगे। <coughs> होप्स आपको ये क्लियर होगा। अब ये बहुत ही बेसिक है, एग्जाम में हमेशा आता है, difference between oils and fats, ठीक है। तो अगर हम फैट की बात करते हैं तो फैट जो होता है ना सॉलिड या सेमी सॉलिड होता है रूम टेम्परेचर पे, ठीक है ना। जैसे कि अगर आप बात करते हैं, जैसे हम लोग घर में जो यूज करते हैं फैट जो होता है, जैसे घी का बात करें, ये वनस्पति घी हो गया हमारा, डालडा का बात करें, तो सब क्या होता है सॉलिड होंगे या सेमी सॉलिड होंगे रूम टेम्परेचर पे, तो <clears throat> उसी को फैट कहेंगे। और ऑयल्स क्या होते हैं, ऑयल्स जनरली लिक्विड होते हैं रूम, अगर सरसों, सरसों की अगर तेल की बात करें तो हमेशा ठंडी हो, बरसात हो, गर्मी हो, हमेशा आपको लिक्विड मिलेगा रूम टेम्परेचर पे। देखिए अब अगर यहाँ पे सॉलिड है तो सॉलिड कैसे बना, तो जो फैट होते हैं ना, फैट में क्या होता है, और सभी ट्राइग्लिसराइड्स कैसा होंगे, ठीक है, तो उसमें सैचुरेटेड होते हैं। आप यहाँ पे स्ट्रक्चर देखिए सैचुरेटेड का, यहाँ पे आप क्लियरली स्ट्रक्चर देखिए सैचुरेटेड का, सैचुरेटेड का स्ट्रक्चर देखेंगे अगर आप तो सबका लीनियर है, ठीक है ना। स्ट्रक्चर देखिए कितना कंपैक्शन है, कितना ईजी है, मतलब पैकिंग इसका बहुत अच्छा होता है, <clears throat> ठीक है ना, क्योंकि सभी जो है इसमें बेंट नहीं है, क्योंकि सैचुरेटेड है। अगर सैचुरेटेड आता तो स्ट्रक्चर में क्या आता, थोड़ा सा बेंट आ जाता, यहाँ पे बेंट है ही नहीं। तो यहाँ पे पैकिंग बहुत अच्छा है, पैकिंग अच्छा होने के कारण एक क्रिस्टल बहुत अच्छा बनाता है, इसीलिए सॉलिड है रूम टेम्परेचर पे, कहीं से ऑयल का कोई फॉर्मेशन दिखेगा नहीं इसको जल्दी से, इसीलिए इस-, इसके कारण क्या है, सैचुरेटेड होने के कारण सैचुरेट फैट जो होता है सैचुरेटेड होता है। फैट कैसा होता है, सैचुरेटेड होता है, ठीक है। इसमें मॉलिक्यूलर पैकिंग बहुत अच्छा होने के कारण कैसा होता है, सॉलिड होता है रूम टेम्परेचर पे। और वहीं पे अगर ऑयल की बात करें तो ऑयल जो होता है ना वो अनसैचुरेटेड फैट्स होते हैं, ठीक है। फैटी एसिड अनसैचुरेटेड होता है, अगर अनसैचुरेटेड है तो अनसैचुरेटेड है मतलब उसमें क्या हो जाएगा, बेंट आएगा, कहीं ना कहीं स्ट्रक्चर में क्या आएगा, बेंट आ जाएगा। थोड़ा सा स्ट्रक्चर में बेंट आने के कारण उसका पैकिंग अच्छा से नहीं हो पाता है, <clears throat> ठीक है। इस तरह से क्लोज पैकिंग नहीं हो पाता है। अगर क्लोज पैकिंग नहीं होता है तो क्या हो जाएगा, लिक्विड हो जाएगा हमारा रूम टेम्परेचर। तो इसीलिए आपने सुना होगा कि वनस्पति घी जो बनाते हैं उसको हाइड्रोजिनेशन से बनता है, ठीक है। वनस्पति घी हाइड्रोजिनेशन से, तो हाइड्रोजिनेशन से क्या क्यों बनता है, तो पहले अनसैचुरेटेड रहेगा, अनसैचुरेटेड रहेगा। अगर देखिए पहले ऑयल तेल जो हो गया अनसैचुरेटेड है मतलब हमेशा ऑयल फॉर्म में रहेगा, तेल जो है हमेशा लिक्विड फॉर्म में रहेगा। लेकिन उसमें अगर हम हाइड्रोजिनेशन कर दिए, हाइड्रोजिनेशन कर दिए तो क्या हो जाएगा, उसको अनसैचुरेटेड जो है ना डबल बॉन्ड क्या हो जाएगा, सैचुरेटेड में कन्वर्ट हो जाएगा, वनस्पति घी बन गया, सैचुरेटेड बन गया मतलब उसमें पैकिंग बहुत अच्छा होगा, पैकिंग अच्छा होगा मीन सॉलिड बन गया। तो सॉलिड बन गया तो हमारा वनस्पति घी का फॉर्मेशन ऐसे ही होता है हाइड्रोजिनेशन से, मतलब वो रूम टेम्परेचर पे कैसा अब रहेगा, सॉलिड रहेगा। पहले क्या था, ऑयली था, लिक्विड था, <coughs> ठीक है। अब इनका फैट का जो है मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है। हाई क्यों होता है, क्योंकि कंपैक्शन बहुत ज़्यादा है, इनमें पैकिंग बहुत अच्छा है, तो इनको तोड़ना ईजी नहीं है। ऑयल्स में क्या होता है, मेल्टिंग पॉइंट लो होता है कि इनमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट रहेंगे, डबल बॉन्ड रहेंगे तो आसानी से टूट जाएंगे, क्योंकि डबल बॉन्ड जानते हैं हम लोग अनसैचुरेटेड होता है, अनसैचुरेटेड होता है वो अनस्टेबल भी होता है, ठीक है। अब देखिए अगर ये इनका है तो आ, आ, अगर आपने मक्खन को देखा होगा या फिर अगर आपने वनस्पति डालडा को देखिए कितना विस्कस होता है, आ, आप अगर उंगली डालोगे उसमें तो आसानी से मतलब चल जाएगा, जाने के लिए तो जाएगा ही, बट थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा इसके कंपेयर कंपेरेटिवली अगर थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा मीन्स उसका विस्कोसिटी ज़्यादा होता है, क्योंकि उसमें मॉलिक्यूल्स बहुत ही डेंस होते हैं। लेकिन अगर ऑयल की बात करें, अगर सरसों तेल में आप उंगली डाल के देखो वहाँ पे क्या हो जाएगा, वहाँ पे क्या हो जाएगा, लो विस्कोसिटी होता है due to unsaturation of molecules, unsaturation होता है। अब इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है ना वो बहुत ही कम होता है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स करने का मतलब अगर आप लाइट पास करोगे तो जल्दी बहुत कम बेंट करेगा, ज़्यादा बेंट नहीं करेगा। और क्यों क्यों बेंट नहीं करेगा? क्योंकि उसमें कंपैक्शन है, अच्छा कंपैक्शन है, आसानी से पास कर जाएगा आपका लाइट जो है, कंपेरेटिवली हम लोग कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। अब ऑयल में क्या होता है, अनसैचुरेटेड होता है, मीन्स इसका स्ट्रक्चर थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा इधर उधर होने के कारण अगर आप यहाँ से लाइट पास करोगे तो ये जो है लाइट को यहाँ से यहाँ रिफ्रैक्ट कर देता है, लाइट को ज़्यादा बेंट कर देता है, तो इसीलिए इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी कैसा होता है, हाई होता है, ठीक है। अगर सोर्स देखें हम लोग फैट एंड ऑयल का, तो एनिमल फैट जैसे हो गया, बटर हो गया, cheese, whole milk, ice cream, lard and fatty meats. ये जो होता है ना, एनिमल फैट की बात करें तो ये जो मेजर सोर्स है सैचुरेटेड फैट, कहाँ सैचुरेटेड फैट जो है, सैचुरेटेड फैट कहाँ से मिलते हैं? जनरली एनिमल फैट जो होते हैं वो सैचुरेटेड फैट होते हैं, ठीक है। एनिमल क्या होते हैं? सैचुरेटेड फैट होते हैं। <coughs> Vegetable oil mono unsaturated fat के अगर सिंगल मोनो अनसैचुरेटेड बोले तो बस एक डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, ठीक है। मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स हो गया जैसे कि सीड्स या नट हो गया, जैसे avocado, olive, peanut and canola oil हो गया। <clears throat> ये सब क्या हो गया हमारा वेजिटेबल ऑयल हो गया mono unsaturated. Poly unsaturated fats की बात करें तो वेजिटेबल सीड और नट्स जैसे कॉर्न हो गया, सेफ्लावर हो गया, सनफ्लावर हो गया, ये सब पॉली अनसैचुरेटेड मीन्स एक से ज़्यादा डबल बॉन्ड वहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है। कुछ ऑयल्स होते हैं जो वाटर से, जो मैरीन जो एनिमल्स होते हैं जो समुद्र में रहते हैं उनसे निकाले जाते हैं, जैसे हेरिंग हो गया, सैलमन हो गया, वेल्स हो गए, डॉल्फिन्स हो गए, ये सब कहाँ से निकलेंगे? हमारे <clears throat> मैरीन होते हैं, मीन्स समुद्र से निकालते हैं उस उनको, <clears throat> ठीक है। अब हम लोग ये तो पढ़ लिए कि ये सब एनिमल में यह फैट होता है, इसमें <clears throat> प्लांट में ये फैट होता है, मैरीन ऑयल्स एनिमल में ये होता है, लेकिन उसको निकालेंगे कैसे, ठीक है, एक्सट्रैक्शन कैसे कहेंगे फैट और ऑयल को, तो ये हम लोग अगले लेक्चर में देखेंगे। होप आपको समझ में आया होगा। तो डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सएप का लिंक दिया हुआ है, आप ज़रूर से ज्वाइन कर लें, वहाँ से आपको नोट्स प्रोवाइड कर दिया गया। तब तक आप ध्यान से देखें। Thank you so much.